यहां पर अगर आप दो बाइक्स जो यहां पर खड़ीवी है यह आपकी बजाज सिटी 110 और जो इधर खड़ीवी है यह आपकी बजाज प्लाटीन एक्सोडस स्टार्ट करेंगे इसके कॉंपारीजन के साथ सबसे पहले इसके फरंट को कवर करेंगे तो सिटी के साथ स्टार्ट करते हैं तो अगर मैं इसके फ्रंट की बात करूँ तो यहां पर आपको LED में हैड्रीम का सेटप द देखने को मिल जाता है और वहीं सिटी में थोड़ा सा ऊपर आपको DRL का सेटप देखने को मिल जाता है चलिए अब इसका next difference बताती हूं तो सिटी में आपको कुछ इस तरह का alloy wheel का सेटप देखने को मिल जाएगा ये है इसका design element और वहीं अगर मैं प्लाटीना की बात करूँ तो वहाँ पर थोड़ा सा डेफर देखने को मिल जाएगा तो कुछ इस तरह का आपको पैटरन देखने को मिल जाएगा चोईस सब की क्लेरंस ओफर हो जाती है उसके साथ अगर मैं रियर सस्पेंशन की बात करूँ तो सिटी में आपको स्प्रिंग इन स्प्रिंग सस्पेंशन ओफर करी जाती है और वहीं प्लाटीना में आपको सॉस विद नाइट्रॉक्स कैनिस्टर ओफर करा जाता है जिससे आपकी रफ देख लेते हैं इसके नेक्स दिफरेंस को अब देख लेते हैं इसके डिजाइन एलिमेंट को तो सिटी से स्टार्ट करेंगे तो कुछ इस तरह का यहां पर आपको डिजाइनिंग ओफर किया गया है बाइदी कंपनी स्मार्ट लुक प्रोवाइड कर आ रहा है और वहीं प प्लाटीना बाइक है इसमें आपको कोई इंजन कवर नहीं प्रोवाइड कराया गया है तो यहांपर यह आपको ओपन ही देखने को मिल जाएगा और उसके साथ अगर मैं city की बात करूं तो यहां पर आपको इंजीन कवर देखने को मिल जाएगा तो कुछ इस तरह का आपक प्लाटिना में यहाँ पर आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलता है यह है भाइक की रियर प्रोफाइल सबसे पहले प्लाटिना में आपको दिखाती ह skepthire तो इसमें आपको करियर का option भी देखने को मिल जाता है grab rail के साथ लेकिन जो platinum bike है उसमें यह आपको देखने को नहीं मिलता है further यह जो आपकी city bike है उसका जो आपका tail lamp का design है कुछ इस तरह का offer किया जाता है different है और यहाँ पर आपको platinum में इस तरह का design देखने को मिल जाता है और इसके नीचे आपको reflector की placement देखने को मिल जाती है और वही city में आपको reflector की placement mudguard के बिलकुल नीचे की तरफ करी गई है यहाँ पर आपको mudguard की look में भी difference देखने को मिलेगा तो कुछ इस तरह की यहाँ पर look offer है नीचे सी यहाँ पर थोड़ा सा उठावा प्रोवाइट कराया गया है और वही अगर मैं platina के mudguard की पीछी की look की बात करूँ तो कुछ इस shape में यह offer करा गया है तो आप यहाँ पर दोनों का look देख सकते हो चलिए अब देखते हैं इसके next difference को तो यहाँ पर आपको city में pilion के लिए कुछ इस तरह की round shape में foot trust offer करी जाती है और वही अगर मैं platina की बात करूँ तो यहाँ पर आपको thick foot pad की placement कराई जाती है तो एक comfort factor रहता है pilion के लिए चलिए एक last difference में यहाँ पर आपको और दिखा देती हूँ जो city bike है उसका जो front का mudguard का look है आपको black matte finish के साथ provide कराया गया है और यहाँ पर आपको कोई भी design element देखने को नहीं मिलेगा और अगर मैं वही प्लाटिना की बात करूँ तो यहाँ पर आपको यह glossy black color के साथ provide कराया गया है और उसके साथ यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का design element देखने को मिल जाता है जो कि smart लग रहा है यह थी दोनों bike के significant difference जो मैंने explain कर दिये है further evaluation के लिए आप showroom visit कर सकते हो चलिए अब मैं आपको इसके price के बारे में बता देती हूँ तो अगर मैं city के price की बात करूँ तो वो है 79,216 रुपे एक showroom दिल्ली में और वही अगर मैं platina 110 की बात करूँ तो उसका एक showroom price है 70,400 रुपे दिल्ली में on-road price के लिए आप showroom visit कर सकते हो I hope you have liked this video अगर आपको वेशी बसंदाई है तो प्लीज दू लेक चेर और सब्स्क्राइब और आपको प्लीज दूस्टो रिपकर लिए I will see you soon with my next video Till then, bye-bye and check it out